हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से मेरे यूट्यूब चैनल deep vlogs में स्वागत है दोस्तों। और एक छोटा सा वीडियो आप सभी लोगों के सामने लेके आ रहा हूं। और ये ब्लॉग जो है एकादशी के ऊपर है दोस्तों। तो आज चार नवंबर सुबह लगभग आठ बज रहे हैं। आप सभी लोगों को एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। जितने भी मेरे भाई बहन लोग एकादशी का एकादशी पर्व को मनाते हैं, एकादशी त्यौहार को मनाते हैं, जो भी व्रत रखते हैं, उन सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। और भगवान विष्णु सभी लोगों को धन धान से परिपूर्ण रखे, इसी आशा के साथ वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और एक छोटा सा जानकारी है एकादशी के उपलक्ष्य में ही दोस्तों, जो एकादशी का जो शुभ तिथि है वो तीन नवंबर को तीन नवंबर से ही शुरू हो जा रहा है दोस्तों। और इसका जो शुभ समय है वो लगभग शाम को सात तीन नवंबर को लगभग शाम को सात बजकर तीस मिनट से शुरू होगी, जो चार नवंबर को छः बजकर आठ मिनट पर समाप्त हो जाएगी दोस्तों। और व्रत तोड़ने का जो समय है इसमें जो हमारे भाई बहन लोग व्रत रखे हैं और उसको तोड़ने का जो शुभ समय है छः बजकर छत्तीस मिनट से चालू होगा। व्रत जो तोड़ने का जो समय है वो पाँच नवंबर को सुबह छः बजकर छत्तीस मिनट से प्रारंभ होगा और सुबह आठ बजकर सैंतालीस मिनट तक इसका समय है। और इसमें जो है दोस्तों, एकादशी में जो विशेष रूप से जो है तुलसी पूजन का विशेष महत्व होता है। इसमें tulsi vivah कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। और जो भी मेरे भाई बहन लोग रखते हैं उनको वो तो सब इसके बारे में चिर परिचित होंगे ही। और इसका जो tulsi vivah का जो महत्व है दोस्तों, इस साल जो tulsi vivah पड़ रहा है वो पाँच नवंबर को है, पाँच नवंबर दो हज़ार बाईस को है। और इस दिन ऐसी मान्यता है कि भगवान विष्णु जो है वो चार माह वर्ष में, चार माह वर्षा ऋतु में चार माह के लिए आषाढ़ शुक्ल पक्ष शयन अपना शयन योग निद्रा में चले जाते हैं। और उसके बाद जो है कार्तिक शुक्ल पक्ष की एकादशी के दिनों चार माह बाद जागृत होते हैं। और उस दिन उनके कार्यभार को संसार को संभालने के लिए उनको जागृत किया जाता है। और विशेष रूप से एक मंत्र है जो उनके सामने बोला जाता है और इस मंत्र का बहुत ही महत्व है। तो जो भी भाई लोग जानते होंगे और जो नहीं जानते होंगे उनके लिए है, महाप्रसाद जननी सर्व महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्यवर्धिनी आधि व्याधि हरा नित्य नित्य तुलसी त्वम नमस्तुते। इस मंत्र का जाप किया जाता है दोस्तों। और tulsi vivah का जो महत्व होता है, ऐसा माना जाता है कि कार्तिक महीने में जो भक्त तुलसी और भगवान विष्णु भगवान शालिग्राम का जो पूजा करते हैं, उनके पिछले जन्मों का जो पाप होता है वो दूर हो जाता है। पिछले जन्मों में जितने भी पाप किए होते हैं वो नष्ट हो जाता है और उनको पुण्य की प्राप्ति होती है। इस दिन घर घर में जो भी महिलाएं होती हैं, घर घर में अपना tulsi vivah कार्यक्रम का आयोजन करती हैं, tulsi vivah शालिग्राम के साथ नचा रचाती हैं। और कार्तिक मास की नौवीं तिथि, नौवीं कार्तिक मास की नौवीं, दसवीं और एकादशी, नौवीं दसवीं एकादशी को tulsi vivah जब किया जाता है। उसके बाद उसके अगले दिन उस तुलसी के पौधे को जो पूजा में सम्मिलित किया जाता है, उस तुलसी के पौधे को किसी ब्राह्मण को दान में देना शुभ माना जाता है दोस्तों। और ऐसा माना जाता है कि जिन महिलाओं के या जिन घरों में संतान की प्राप्ति नहीं होती है, उस दिन अगर उस घर में अगर कार्तिक शुक्ल पक्ष की एकादशी के दिन tulsi vivah का विशेष रूप से पूजा अर्चना का और tulsi vivah किया जाता है, उस वहाँ मतलब भगवान उनको संतान सुख की प्राप्ति होती है, उनको संतान सुख देता है, ऐसा माना माना जाता है। और एकादशी के एकादशी में जो विशेष रूप से एक कथा जो प्रचलित है दोस्तों, वो ये है कि इस दिन जो है भगवान, ऐसा मान्यता है कि एक बार जो है लक्ष्मी माता भगवान विष्णु से कहती हैं कि प्रभु भगवान, आप दिन रात जगते हैं या फिर लाखों करोड़ों वर्षों के लिए योग निद्रा में चले जाते हैं, तो आप ऐसा करें और आपके योग निद्रा में जाने से संसार के जितने भी प्राणी हैं, योग निद्रा में जाने से संसार के जितने भी प्राणी हैं उनको बहुत ज़्यादा कष्ट उत्पन्न होती है, और इसलिए आप एक वर्ष में एक समय निर्धारित कर लें जिसमें आप निद्रा लिया करेंगे। तो विष्णु जी कहते हैं, हंसकर मुस्कुरा कर बोलते हैं विष्णु जी कि आप आपका कहना ये उचित है, आप ठीक बोल रही हैं, मेरे योग निद्रा में जाने से जो है देवों को और विशेष रूप से आपको बहुत कष्ट होता है और मेरे दिन रात जगने से आपको अवकाश भी नहीं मिल पाता है।
इस कारण आपके कथानुसार आज से मैं प्रतिवर्ष चार माह वर्षा ऋतु में शयन किया करूंगा। यह निद्रा अल्प निद्रा, प्रलयकालीन निद्रा और महानिद्रा कहलाएगी। मेरी यह निद्रा मेरे भक्तों के लिए मंगलकारी होगी। इस निद्रा में जो भी भक्त मेरे शयन की भावना कर मेरे सेवा करेंगे और शयन और उत्थान के उत्सव को आनंद पूर्वक आयोजित करेंगे। मतलब जिस दिन से विष्णु भगवान शयन में जाते हैं, योग निद्रा में जाते हैं, और जो उत्थान मतलब ये आज का दिन जो देव एकादशी देव उठनी है उसको आनंद पूर्वक मनाएंगे, आयोजित करेंगे। मैं मैं उनके घर में आपके साथ, लक्ष्मी जी को कहते हैं कि मैं आपके साथ उसके घर में निवास करूंगा।
आज का ब्लॉग यहीं पर समाप्त करते हैं दोस्तों, और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए आप सभी लोगों को मेरा एक बार पुनः एकादशी पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। और चैनल में नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए।